क्वेश्चन है हमारा, यदि फाइव की पावर x equal to three की पावर y equal to पंद्रह की पावर माइनस जेड है तो हमें one upon x plus one upon y plus one upon z का मान हमें फाइंड आउट करना है। तो सिंपल सा इसका हमें सॉल्यूशन करेंगे। तो सॉल्यूशन में हम मान सकते हैं फाइव की power x equal to three की पावर वाई इक्वल टू पंद्रह की power minus z equal to हमें के मान सकते हैं। ये क्या किया है हमने? समीकरण को मान लिया है। हम तीनों को अलग अलग सोल्व करेंगे। तो हमें सिंपल सा सोल्व करेंगे। तो यहाँ पर जैसे के को हमने फाइव एक्स के साथ सोल्व किया तो फाइव इक्वल टू कितना आ गया? के की पावर कितनी आ गई? वन बटा एक्स आ गई। इसी प्रकार से हमने थ्री, जो थ्री की पावर वाई है, उसको के के साथ में सोल्व किया तो थ्री बराबर क्या आ गया हमारा? के की पावर वन अपॉन वाई आ गई। इसी प्रकार से पंद्रह के साथ में हमने के को सोल्व किया तो पंद्रह बराबर आ जाएगा के की पावर माइनस का वन अपॉन जेड आ जाएगा। तो इस प्रकार से हमारा ये समीकरण एक बन गया, ये समीकरण टू बन गया, ये समीकरण तीन बन गया। तो सबसे पहले हम समीकरण फ़र्स्ट और सेकंड को लेंगे। तो जैसे ही हम लेंगे तो इन दोनों को आपस में गुणा कर देंगे और इन दोनों को भी आपस में गुणा कर देंगे। मतलब समीकरण एक गुणा दो हम जैसे ही करेंगे तो इधर में हमारा आ जाएगा पंद्रह, इधर में आ जाएगा के की power a one upon x multiply by k की पावर ए वन अपॉन वाई। तो आप सभी को ध्यान है, जब भी आधार समान हो तो घातें क्या हो जाती है, आपस में जुड़ जाती है, अगर मल्टीप्लाई का चिन्ह हो तो यहाँ से हो जाएगा के की power one upon x plus k की पावर वन अपॉन वाई। तो पंद्रह बराबर क्या आ गया हमारा, के की power one upon x plus one upon y आ गया। तो इस प्रकार से ये हमारा बन गया समीकरण नंबर चार बन गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पंद्रह बराबर क्या है, के की पावर जेड है। तो पंद्रह की जगह क्या लिख देंगे, के की power minus one upon z लिख देंगे। यहाँ पर हमारा हो जाएगा के की power one upon x plus k की पावर वन अपॉन वाई हो जाएगा। यहाँ पर पावर माइनस में है तो यहाँ पर ये बटावा में चल जाएगी, तो के की पावर कितनी हो जाएगी, वन अपॉन जेड हो जाएगी। इधर में के की power one upon x plus one upon y है तो इधर से हमें एक बचेगा, इधर के की power one upon z multiply हो जाएगी के की power one upon x plus one upon y से। तो आप सभी को ध्यान है, आधार अगर समान होता है और मल्टीप्लाई का चिन्ह होता है तो घातें आपस में जुड़ जाती है। तो यहाँ पर के की पावर क्या हो जाएगी? One upon x plus one upon y plus one upon z हो जाएगी। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं one upon x plus one upon y plus one upon z हम लिख सकते हैं। इक्वल टू में हमारा क्या है? यहाँ पर वन है। तो वन को क्या लिख सकते हैं हम? के की पावर ज़ीरो लिख सकते हैं। तो क्योंकि के की पावर ज़ीरो का मान कितना होता है? एक होता है। तो यहाँ पर भी के है, यहाँ पर भी के है। तो आधार अगर समान होता है तो घातें भी आपस में क्या होती है? बराबर होती है। तो ज़ीरो बराबर कितना आ जाएगा? तो यहाँ पर one upon x plus one upon y plus one upon z equal to कितना आ जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। और यही मान हमें एग्ज़ाम में फाइंड आउट करना था। एक बार वापस एक्सप्लेन कर देता हूँ। हमारा गिवन क्वेश्चन था, हमें दे रखा था फाइव की पावर एक्स इक्वल टू थ्री की power y equal to five की पावर माइनस जेड दे रखा था और one plus x plus one upon y plus one upon z का मान हमें फाइंड आउट करना था। तो हमने एक नंबर मान लिया कि जिसको इन तीनों के इक्वल हमने मान लिया यहाँ पे और इसके साथ में कंपेयर कर दिया के को फाइव की पावर एक्स के साथ थ्री की पावर वाई के साथ और पंद्रह की पावर माइनस जेड के पास। तो जैसे ही हम कंपेयर करेंगे तो ये पावर हमारी एक्स है, वो के की पावर में चली जाएगी, वन बटा एक्स के रूप में चली जाएगी। इसी प्रकार y की पावर वन वाई वाई के रूप में चली जाएगी और जेड की power minus one upon z के रूप में चली जाएगी। तो यहाँ से हमारे तीन समीकरण बन जाते हैं, समीकरण फ़र्स्ट टू एंड सेकेंड। फिर समीकरण एक और दो को हमें आपस में क्या कर देते हैं, गुणा कर देते हैं। तो गुणा करने पर पंद्रह बराबर के की power one upon x multiply by k की पावर वन अपॉन वाई आ जाता है। यहाँ से हमारा समीकरण आ जाता है पंद्रह इक्वल टू के की power one upon x plus one upon y आ जाता है। और ये पंद्रह किसके बराबर है, के की power minus one upon z के बराबर है। तो इसको यहाँ से हमें कंपेयर कर देते हैं सिंपल सा, जिससे कि हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करके यहाँ से one upon x plus one upon y plus one upon z का मान एक को इक्वल टू के की पावर ज़ीरो रख के आधार को समान करके घातों का आपस में समान करके one upon x plus one upon y plus one upon z का मान कितना फाइंड आउट कर लेते हैं, ज़ीरो फाइंड आउट कर लेते हैं।